हिंदी सिनेमा में अपने शांदार अभिने की छाप छोड़ने वाले कलाकारों की श्रेणी में एक अभिनेत्री का नाम बहुत उपर आता है। वो है अभिनेत्री तब्वू, जिन्होंने अपने संजीदा अभिने से दर्शकों के दिलों में अपनी एक अलग जगे बनाई है। इन्होंने अपने करियर में बहुत सी फिल्में दी हैं और जितने भी करदारों को निभाया है उन सभी को अपने शानदार अभिने से यादगार बना दिया है। लेकिन दोस्तों आप इनके बारे में तो सब कुछ जानते हैं, लेकिन क्या आप इनके husband के बारे में जानते हैं, कि वो कौन हैं, क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं, अगर आप भी इन दिल्चस्प सवालों के जवाब जानना चाहते हैं, तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक बॉलिवुड की जानी मानिय अभिनेतरी तबू का असली नाम तबस्सुम फातिमा हाश्मी है जिनका जन्म 4 नवंबर 1971 को हैदरबाद में हुआ था इन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई सेंट एन एस हाई स्कूल हैदरबाद से की और कॉलेज की पढ़ाई सें इस फिल्म के तीन साल बाद 1985 में आई फिल्म हम नौजवान से इन्होंने लीड एक्ट्रिस के तौर पर बॉलिवुड में डेब्यू किया जिसके बाद इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री को एक से भढ़कर एक फिल्मों से नवाजा जिन में हिम्मत तू चोर मैं सिपाही आम करें इनके रियल लाइफ पती के बारे में तो बतादें कि इन्होंने अभी तक किसी से शादी नहीं की हैं लेकिन इनके अफेर की चर्चाएं काफी सुर्खियों में रहती हैं इनका सबसे पहला अफेर सहकलाकार संजे कपूर के साथ था लेकिन इनका ये रिष्टा अफ़ी सालों तक डेट करने के बाद जब एक इंटरव्यू के दौरान तब्बू ने साजिद के साथ रिष्टे को लेकर खुलासा किया तो साजिद ने इन से अपने सारे रिष्टे तोड़ दिये। लेकिन इसके बाद भी इनका एक और शक्स के साथ नाम जुडा और वो कोई और नहीं बलकि साउथ सूपर स्टार नागारजुन अक्की नेनी थे। पर अफसोस दोनों एक दूसरे के कभी हो नहीं पाए क्यूंकि नागारजुन पहले से शादी शुदा थे। वैसे साल 2015 में भी खबरें आई थी कि तब्बू ने गुपचुप तरीके से किसी बिजनेसमेन से शादी रचा ली हैं पर उसका भी कोई पुखता सुबूत नहीं मिला था। जिसके चलते ये बात भी पूरी तरहा जूटी साबित हुई। हाला कि आज भी तब्बू सिंगल हैं और अपनी सिंगल लाइफ को काफी एंजॉई कर रही हैं। तो दोस्तों आपको तब्बू के अफेर्स के बारे में जानकर कैसा लगा आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलिवूड की इंट्रस्टिंग खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।